राजधानी यह कभी कहें से भी राजधानी नहीं लगती है मैं इस राजधानी को नमबर वन बनाना चाहती हूँ सब को ये विश्वास हो है कि इस बार ये राची राजधानी सीट निकल जाएगी हम लोग जीतेंगे मागणदन इस सीट को इसको हम मेट्रो सिटी बनाने का प्रयास करेंगे। प्रखन की राजधानी है। ऐसे में राची की जनता भी उस बार परिवर्तिन चाहती है। वहीं उन्होंने बड़ी बात करते हुए कहा कि जनता का अश्रवात से जीत कराऊंगी तो राची को देश का नंबर वन राजधानी बनाऊंगी। इतना बढ़ा गया कि उसको धीरे धीरे कम करने के लिए यह उजनाय है। और वह काम कर रही है, आगे भी करती रहेगी। बीच में उनको बहुत डिस्टब करने के कोशिच की गई। मानिया इमन सुरिन जी ने और महागडवन्दन की सरकार भी करेंगे और हम सब उनका साथ देंगे। बिल्कुल बदलेगा क्योंकि जनता ने बहुत इंतजार कर लिया। उन्हें लगा कि जब नगर विकास मंतरी थे हमारे मानिय विधायजी। उस समय लगा था कि आप उनके हाथ में बहुत ज्यादा पावर है, वो करेंगे। उस समय भी नहीं किया। फिर उन्होंने कहा कि अंतिम बार है, इस बार कर दीजे तुन्होंने फिर मौका दिया। लेकिन ऐसा कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ। राजधानी कभी कहीं से भी राजधानी नहीं लगती। आप चाहते हैं परिवर्तन हो। और परिवर्तन सिर्फ ऐसे नहीं। मैंने वह विश्वास हासिल किया। मैं लगातार उनके बीच रहती हूं। उनके सुख दुख में साथ देती हूं। पर्त्योहार में जाती हूं। तो इस तरह से एक रिष्टा बन गया है वन टू वन कि अब वो मुझे विश्वास मुझे भी हुआ है। मैं इसे पूरे देश में नंबर वन राज्य के साथ साथ नंबर वन राज्य बने का सबना तो मैंने मुहमन सॉरिंगी ने देखा है। मैं इस राज्दानी को नंबर वन वनाना चाहती हूं। क्योंकि हमारा जारकर इतना खुबसूरत है। अगर हम लोग ठीक से सवारेंगे तो टूरिजम भी बहुत बड़े है। आपने देखा होगा कि पार्टी के सभी कारिकरता पतादीकारी बहुत सारे आयवे थे। सबको अलग-अलग जिम्मेदारी दे रहे हैं। सब लोग बहुत खुश हैं, बहुत जोश में हैं। और सबको ये विश्वास है कि इस बार ये राची राजदानी सीट निकल जाएगी। हम लोग जीते हैंगे महागरबंदन इस सीट को निकालेगी। जैसा आपने काहत है कि पचास हजार वोट से जो रहे हैं। आप कारी मतल से भी देखें। विल्कुल ऐसा विश्वास है कि जनता इस बार हमें चुनेगी। क्योंकि पिछले 30 सालों से वो जिन प्रतिनदी को चुनी है। उनसे जो भी उमीदे थी पूरी नहीं भी जो हालत इस राजदानी की है। देखकर नहीं लगता कि यहां कभी कोई काम हुआ होगा। जाना उन सबका लाभ यहां के जनता को पहुंचाना चाहूंगी। और एक उपर उठकर जो उनकी मुलभूत परिशानिया हैं उनको तो दूर करूंगी। और साथ ही वड़े विजन के साथ शहर का विकास करूंगी। आपने कहा था कि इसको हम अट्रो सिटी बनाने का प्रयास करेंगे। आपको पता होगा यहां इतने मिनरल्स हैं कि पुरे देश को सप्लाई करते हैं कोईला लोहा तमाम तरह की चीजें। तो ऐसे में नीचे से सेकेंड पाइदान में जहरकन क्यों रहाएगा। इतना गरीब राज्य क्यों रहाएगा। माने मुख्यमंत्री जी इसलिए तो इतनी योजनाय लाज़ कर रहा है कि जो महिला तसकरी भाजपा के कारिकाल में महिला की हुआ करती थी। उसे रोका जाए। कुछ सैलरी के नाम पर यहां की बच्चियों को ले जाके दूसरे राज्यों में बिचा जा रहा था बाजपा के कारिकाल में। कितने तसकर, मानों तसकर उस समय यहां पर प्लेस्मेंट एजिंसी खोल चुके थे। उसमें से पन्नाला लाम का एक तसकर था जो लगभग 15,000 हमारे जारकन की लड़कियों के तसकरी वो कर चुके थे। सावित्री भाई फुले की शुरी सम्रीदी यूजना भी है, जो 40,000 रुपए उनको आगे जाके मिलेगा ताकि वो अपने दूसरी जरुता फूरा करें। तो ऐसे बहुत सारी यूजना है। अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूलें।